अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to our Hindi class. तो बच्चों, आप मुझे बता सकते हो कि अभी कौन सा मौसम चल रहा है? कौन सा मौसम चल रहा है? बारिश का। तो आज हम जो कविता पढ़ने वाले हैं, वो इसी से संबंधित है। तो कविता का नाम है पानी और धूप। क्या है कविता का नाम? पानी और धूप। पेज नंबर सिक्सटी एट। अभी अभी थी धूप बरसने, लगा कहाँ से यह पानी। किसने फोर घड़े बादल के की है इतनी शैतानी। तो इस कविता में कवि ये बता रहे हैं कि अभी अभी तो धूप थी और अचानक से कहाँ से बारिश आने लगी, पानी आने लगा। और उनका कहना ऐसा है कि किसने बादल के घड़े तोड़ दिए हैं कि उसमें से पानी, आप लोगों को पता है कि बारिश कहाँ से आती है, बादलों में से ही बारिश आती है। तो इस पंक्ति में कवि ये कहना चाहते हैं कि किसने बादल को फोड़ दिया और बारिश बरसने लगी, पानी गिरने लगा। सूरज ने क्यों बंद कर लिया अपने घर का दरवाज़ा, उसकी माँ ने भी क्या उसको बुला लिया कहकर आजा। तो यहाँ पर <clears throat> कवि ये कहना चाहते हैं कि जिस तरीके से आप लोग जब बाहर खेलने जाते हो तो आपकी माँ आपको घर में बुला देते हैं और दरवाज़ा बंद कर देते हैं। तो उसी तरीके से यहाँ पर सूरज के जाने के बाद क्या आ गया, बारिश आ गई। तो यहाँ पर कवि ये कह रहे हैं कि सूरज ने क्यों अपने दरवाजे बंद कर दिए, क्या उसकी माँ ने भी उसे बुला लिया जैसे हमारी माँ हमें बुलाती है, वैसे क्या सूरज की माँ ने भी उसे बुला लिया। जोर जोर से गरज रहे हैं बादल है किसके काका, किसको डांट रहे हैं, किसने कहना नहीं सुना माँ का। तो जब हम माँ का कहना नहीं सुनते हैं, जब हमें माँ कोई काम देते हैं या कुछ करने के लिए कहते हैं, तो अगर हम उनके बात नहीं सुनते हैं तो हमें डांट मिलती है। वो मम्मी माँ मम्मी या डैडी आप पर चिल्लाते हैं। उसी तरीके से इस पंक्ति में कवि ये कहना चाहते हैं कि क्यों बादल इतने गरज रहे हैं। पता है ना आप लोगों को, बादल में से जब गरज की आवाज़ आती है यानी बिजली की आवाज़ आती है तो वो ज़ोरों से होती है। तो क्यों इतने ज़ोर ज़ोर से आ रही है और क्यों ये किसको ये डांट रहा है, किसने माँ का कहना नहीं सुना है। बिजली के आंगन में अम्मा चलती है कितनी तलवार, कैसी चमक रही है फिर भी क्यों खाली जाते हैं वार। तो जब बिजली कड़कती है तो पता है आप लोगों को कि बहुत ज़ोर से आवाज़ आती है और एक तेज़ रोशनी रोशनी आसमान में दिखाई देती है। तो इस पंक्ति में ये कहना चाहता है कि कवि कि किस तरीके से बिजली आसमान में चमक रही है और उसके वार यानी जब भी आप लोगों को पता है कि बिजली भी गिरती है, कभी पेड़ों पर गिरती है, कभी लाइट के खंभों पर गिरती है। तो इस तरीके से वो कह रहे हैं कि बिजली के वार क्यों खाली जा रहे हैं? उसका, उसकी चमक, उसकी जो बिजली की जो ये है, धार है, वो क्यों खाली जा रही है? क्या अब तक तलवार चलाना माँ ने सीख नहीं पाए? इसलिए क्या आज सीखने आसमान पर है आए? क्या तो ये कहना चाहता है कि माँ ने उसे अभी तक तलवार चलाना नहीं सिखाया। क्या अभी तक बिजली ने वार करना नहीं सीखा, इसलिए अभी वो आसमान में किस तरीके से वार किया जाता है ये सीखने के लिए आई है। अभी अभी थी धूप बरसने लगा कहाँ से यह पानी। यानी अभी अभी धूप थी, कहाँ से पानी आने लगा, यानी कहाँ से बारिश आने लगी। तो बच्चों, आप लोगों को ये कविता समझ में आई? आप लोगों को ये कविता पढ़नी है और इसे आप लोगों को याद करना है। उसके बाद पेज नंबर सिक्सटी नाइन, आप लोगों को यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं और उसके आप लोगों को दो उत्तर दिए गए हैं, दो ऑप्शन दिए गए हैं। आप लोगों को सही उत्तर पर सही का निशान लगाना है। जैसे पहला प्रश्न, अचानक क्या हो गए? पानी बरसने लगा, तारे निकल आए। अचानक से क्या हो गया? क्या दोनों में से कौन सा सही उत्तर है? पानी बरसने लगा या तारे निकल आए? तो उत्तर क्या है? पानी बरसने लगा। तो आप लोग इस पर क्या करोगे? आप लोग इस इस पर सही का निशान लगाओगे। इसी तरीके से आप लोगों को ये बाकी के भी प्रश्न उत्तर हल करने हैं। उसके बाद सही या गलत का निशान लगाओ। यहाँ पर आप लोगों को वाक्य दिए गए हैं, आप लोगों को वाक्य पढ़ना है और यहाँ पर सही या गलत का निशान लगाना है। उसके बाद next, open your workbook page number fifty five, पानी और धूप। यहाँ पर आप लोगों को कविता की पंक्तियाँ दी गई हैं। आप लोगों को आपकी टेक्स्ट बुक में से देखकर यहाँ पर आपको कविता की पंक्तियाँ पूर्ण करनी है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट, यहाँ पर बारिश से जुड़ा एक आप लोगों को चित्र बनाना है। बारिश के मौसम में आप लोगों को क्या करना पसंद है, आप लोग क्या देखते हैं, तो उस पर आधारित आप लोगों को यहाँ पर एक चित्र बनाना है। तो बच्चों, आप लोगों को कविता याद करनी है और जो मैंने होमवर्क दिया है वो समय पर करना है। इंशाअल्लाह we will meet in the next class. अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।